So hello traders and welcome back to the channel. तो एक और लर्निंग वीडियो में आपका स्वागत है यहाँ पे, और आज के ट्रेड्स के बारे में मैं आपसे यहाँ पे आज के पूरे डिटेल में बात करने वाला हूँ, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको पोजीशंस दिखा देता हूँ। तो पोजीशंस में आप देखोगे तो फोर फिफ्टी फाइव रुपीज़ का हमने प्रॉफिट आज बुक किया है, बट ये बाय मिस्टेक यहाँ पे हुआ है, एक एक्सीडेंट था जिसकी वजह से ये फोर फिफ्टी फाइव रुपीज़ का प्रॉफिट बुक हुआ है, ठीक है। ओरिजिनली मुझे आज कोई अपॉर्चुनिटी नहीं मिली, एक्चुअल में अपॉर्चुनिटी मिली थी, दो बार अपॉर्चुनिटी मिली थी, लेकिन दोनों बार मैंने मिस कर दिया ट्रेड को because of low confidence, मतलब मेरा कॉन्फिडेंस प्रॉपर नहीं आ रहा था, ठीक है। ऑर्डर बुक में आप देख सकते हो सिर्फ एक ही ट्रेड है, इसके अलावा और कोई भी ट्रेड मैंने आज फिलहाल तो नहीं लिया, ठीक है। और अभी टाइम भी देखो तो ऑलमोस्ट दो बजने वाले हैं, तो अब मैं ट्रेडिंग क्लोज कर रहा हूँ। सेलिंग का प्रेशर था आज, काफ़ी अच्छा सेलिंग के लिए मार्केट था और कंटिन्यूसली थोड़ा सा वॉलेटाइल भी था, लेकिन कंटिन्यूसली डाउन साइड का प्रेशर यानी कि सेलिंग प्रेशर कंटिन्यूसली बना हुआ है। आज मैंने टेलीग्राम पे आप लोग के साथ ये शेयर किया हुआ था कि ये सेटअप था जो मैंने मिस किया है, ठीक है। तो इसमें हुआ क्या था, एक और सेटअप था, क्या था सेटअप वो भी मैं आपको बताऊंगा कैसे मैंने मिस किया, ठीक है। और जो ट्रैप ट्रेडिंग करता है, जो ट्रैप स्ट्रेटजी यूज़ करके कर रहा है, प्राइस एक्शन ट्रेडिंग कर रहा है, तो उनको काफ़ी कुछ सीखने के लिए भी आज इस वीडियो के थ्रू मिल जाएगा। कैसे, तो ये सबसे पहले तो ये सेटअप बना कैसे, तो हम देखते हैं कि मार्केट आज कहाँ ओपन हुआ। सबसे पहले थोड़ा सा मार्केट सेंटीमेंट समझ लेते हैं। तो मार्केट आज हमने क्या देखा, ठीक है, कि क्लोज़ कहाँ हुआ पे, कल एक अच्छी खासी पोजीशन के साथ क्लोज़ हुआ और आज यूज डायरेक्टली लगभग five four hundred to five hundred points की हमें गैप अप ओपनिंग देखने के लिए यहाँ पे मिली, ठीक है। अगर हम पॉइंट्स वाइज देखें तो आप देखोगे तो ऑलमोस्ट हमें ऑलमोस्ट फोर हंड्रेड पॉइंट्स के आसपास की गैप अप ओपनिंग देखने के लिए यहाँ पे दिखाई दी, ओके। इसके बाद क्या हुआ, थोड़ा सा साइडवेज में ट्रैवल किया, ओके। नहीं तो ज़्यादातर चांसेस क्या होता है, अगर गैप फिलिंग होती तो यहाँ पे पहले गैप फिलिंग कर देता, लेकिन इसने क्या किया, पहले गैप फिल नहीं किया, थोड़े थोड़े धीरे धीरे यहाँ पे सेलर्स एक्टिवेट हुए और फिर इस वाले गैप को इन्होंने इधर जाके फिल किया। कहाँ पे इन्होंने फिल किया इस गैप को, ये पूरा गैप था, इन्होंने इधर पे आके इसको फिल किया, ठीक है। यहाँ से रिट्रेसमेंट भी ज़रूर लिया, लेकिन उसके बाद भी कंटिन्यूसली सेलिंग का प्रेशर बना रहा। तो पहले ट्रेड की बात करें तो पहले ट्रेड में क्या हुआ, देखिए यहाँ पे मैंने फीबो लगाया और यहाँ से काफ़ी अच्छी 200 पॉइंट्स की रैली आ चुकी थी और एक रिट्रेसमेंट भी, एक हेल्दी रिट्रेसमेंट दिखाई दे रहा था, ठीक है। तो हमारा जो जोन आ गया था 0.5 और 0.6 की ये लेवल्स आ चुकी थी, ठीक है। यानी कि इन लेवल्स पे रिजेक्शन लेके हम सेलिंग का प्लान करेंगे, ठीक है। वो हमने यहाँ पे क्या किया, फीबो को रिमूव किया और फिर हमने क्या किया, बार रिप्ले भी किया यहाँ पे, ठीक है। लेकिन हुआ क्या कि ये जो एक कैंडल आप देख रहे हो, ये इतनी साइज़, इतनी बड़ी साइज़ की कैंडल बनी और जो मेरी एंट्री में प्लान कर रहा था, तो मैं एंट्री प्लान कर रहा था कि मुझे लगभग इस या एटलीस्ट इस जोन में, ठीक है, एटलीस्ट मुझे इस जोन के अंदर जो येलो बॉक्स है इसके अंदर एंट्री मुझे मिलनी चाहिए तो मैं एंटर करूँगा। लेकिन हुआ क्या, ये कैंडल की क्लोजिंग इतना नीचे हुई यहाँ पे, तो स्टॉप लॉस बहुत ज़्यादा बड़ा बन रहा था, तो जिसकी वजह से मुझे लगा कि शायद मुझे ट्रेड नहीं लेना चाहिए और मैंने इस ट्रेड को मिस कर दिया।
अब मैं मान रहा हूँ कि इसने बहुत अच्छा प्रॉफिट दिया, स्ट्रेटजी ने काम भी किया, ठीक है। कंटिन्यूसली फॉल करते यहाँ पे गया देखो, और आ, आ, आराम से हमारा टारगेट भी हिट होता, लेकिन मेरा कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा था और स्टॉप लॉस भी काफ़ी बड़ा बन रहा था, उतनी रिस्क मैं अफोर्ड नहीं कर पाता, तो मैंने इसलिए ट्रेड नहीं लिया था, ठीक है। ये हो गया पहला सेटअप, तो यहाँ पे ट्रेड मिस हो गया। इसके बाद दूसरा सेटअप कहाँ पे बनता है, अगर हम देखते हैं जो प्रीवियस डे का आप देखोगे तो पूरा बॉटम है। अगर प्रीवियस डे के बॉटम से हम आज के हाई तक, ये आज का हाई है, ठीक है, ओपनिंग थी जो, तो यहाँ पे अगर लगाते हैं फीबो तो हमें कहाँ लेवल्स दिख रही हैं, 0.5 और 0.6 की हमें ये लेवल्स मिल रही हैं, ठीक है, ये लेवल्स मिल रही हैं 0.5 0.6 की। तो हम अगर फीबो को रिमूव करते हैं तो यहाँ पे फिर से क्या हुआ, एक हमें फिर से अपॉर्चुनिटी मिली, यहाँ पे दिखाई दिया कि यार ये लेवल्स आ रही हैं, हेल्दी रिट्रेसमेंट आ सकता है, और आया भी। अब यहाँ से कितने पॉइंट्स एटलीस्ट मिलते, लगभग 173 पॉइंट्स, बहुत अच्छे पॉइंट्स थे। लेकिन क्या हुआ एक बार फिर से कि मैंने मल्टी टाइम फ्रेम जो चार्ट्स ओपन नहीं किए, मैं सिर्फ एक मिनट टाइम फ्रेम पर इसको ट्रैक कर रहा था और निफ्टी को जब मैंने ये ऑलरेडी इधर से फॉल कर गया, जब मैंने देखा कि यार यहाँ से भी एक अपॉर्चुनिटी बन सकती थी तो मैंने मिस किया। तो आज मेरी एक ये मिस्टेक हो गई कि मुझे स्क्रीन्स जो मेरा मॉनिटर था आज बंद था, मैंने दो लैपटॉप पे ट्रेड कर रहा था ड्यू टू सम इशूज़, तो मुझे लगता है कि मुझे डेस्कटॉप चालू रखना था तो शायद ये अपॉर्चुनिटी मैं मिस नहीं करता, but it's okay, it's a part of trading. Main ये है कि मैंने लॉस कोई भी नहीं लिया, ठीक है। ये तो एक छोटा सा एक्सीडेंट गिफ्ट हो गया, जो जैसा कि मैंने बताया मैं जीटीटी ऑर्डर ट्रैक कर रहा था तो उसकी वजह से ये छोटा सा ट्रेड हो गया था एक लॉट से, बाकी मैंने कोई भी और ट्रेड आज नहीं लिया हुआ है, ठीक है। फिर इसके बाद मैं काफ़ी ट्रैक कर रहा था कि एक और अपॉर्चुनिटी अगर सेलिंग में मिल जाए, ये थोड़ा सा अगेंस्ट द ट्रेंड था। फिर मुझे लगा कि शायद यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी बनेगी, ठीक है, तो मैं वेट कर रहा था अगेन कि यहाँ पे आए लेवल, लेकिन फिर से यहाँ से सेलिंग का प्रेशर आ गया और अभी टाइम भी हो रहा है, तो फिर अब मुझे क्लियर इंडिकेशन हो गया कि आज मैं कोई भी अब ट्रेड नहीं ले रहा हूँ। तो आज मैं यहाँ पे अपनी पोजीशंस आप देखोगे तो कुछ भी पोजीशंस मैंने नहीं बनाई है, ये सिंपल सा एक जो ट्रेड था तो वो मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। और कल से जो मेरी मिस्टेक्स थी मैंने आपको फिर से बताया, मैं फिर से रिपीट करता हूँ कि जो बोल आ, लगता है ना कि यार एक ही लैपटॉप पे हमें काफ़ी है trading करना, तो I guess मेरे लिए वो सुटेबल नहीं हो पाया, क्योंकि अगर मैं तीन स्क्रीन एटलीस्ट ऑन रखता तो शायद हो जाता, क्योंकि मैं वन मिनट टाइम फ्रेम पे करता हूँ तो मैं अब इस तरीके से चार्ट तो नहीं देखूँगा ना, मैं थोड़ा जूम करके ही देखूँगा चार्ट को, तब मुझे क्लियर कैंडल्स दिखेंगी, ठीक है। फिर एक फाइव मिनट का बगल में मैंने ओपन किया था, मैंने गलती ये की कि मैंने आज मॉनिटर ऑन नहीं किया, नहीं तो क्या होता कि प्रॉपर मैं ये वाला व्यू पकड़ पाता, ठीक है। और ये जो सेटअप था प्रॉपर सेटअप था, 173 पॉइंट्स के आसपास हमें मोमेंटम मिलना था, लेकिन ये भी हमारा मिस हुआ, ठीक है। यहाँ से रिट्रेसमेंट आया था 0.5 की लेवल से, but it's okay, it's a part of trading. हमने कोई लॉस नहीं किया, that's the thing. Profit नहीं किया, इट्स ओके। प्रॉफिट नहीं किया, लेकिन हमने कोई लॉस भी आज नहीं किया हुआ है, ठीक है। तो मैं bankniftyfutures की डेली ट्रेडिंग वीडियोस आप लोग के लिए लेके आऊँगा। और काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि कैपिटल क्या रिक्वायरमेंट है, तो देखो एक लॉट पे आपको one lakh thirty seven thousand अभी दिखा रहा है, लेकिन आप हेजिंग भी कर सकते हो। हेजिंग करके कैसे ट्रेड करना है तो आप ये वीडियो देख सकते हो। थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ से भी आप bankniftyfutures में हेजिंग कर सकते हो। अब मैं क्या करता हूँ, मेनली मैं टू हंड्रेड क्वान्टिटीज़ के साथ करता हूँ, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, लगभग ग्यारह लाख रुपए के आसपास की रिक्वायरमेंट होती है, लेकिन मैं मार्जिन यूज़ इसलिए नहीं करता हूँ क्योंकि मेरे पास उतना कैपिटल है तो मैं उसको डिप्लॉय कर सकता हूँ। काफ़ी लोग का ये बोलना था कि आप इतना कैपिटल अगर ऑप्शन बाइंग में लगाते तो इससे पाँच गुना दस गुना ज़्यादा प्रॉफिट होता, तो इट्स ओके. लाइक देखो अब मुझे ऑप्शन ज़्यादा सूट नहीं कर रहा है तो मैं ऑप्शन ट्रेडिंग उतनी अच्छे से नहीं कर पा रहा हूँ। मुझे bankniftyfutures में ही सूट कर रहा है, इवन मैं निफ्टी फ्यूचर्स में भी नहीं करता हूँ, मैं सिर्फ और सिर्फ bankniftyfutures में करता हूँ। मैं स्टॉक फ्यूचर्स में स्विंग कर रहा हूँ, वो एक्टिव है, उसके बाद मैं bankniftyfutures में ही कंफर्टेबल फील कर रहा हूँ, तो इसलिए मैं इसी में ट्रेड कर रहा हूँ। मुझे इतना ज़्यादा फोकस नहीं करना है। मैं अगर ten lakh eleven lakh rupees use कर रहा हूँ और उसके ऊपर मैं ट्वेंटी थर्टी थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट बना रहा हूँ तो that is more than enough. कितनी, क्योंकि जितनी ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस हम मार्केट से रखेंगे उतना ही ज़्यादा हमारे अगेंस्ट में चीज़ें होंगी। तो प्रोसेस को फॉलो करो, ज़्यादा बेटर रहेगा आई गेस. और वैसे काफ़ी अच्छा सेलिंग मार्केट था। अगर ये अपॉर्चुनिटी जो हमारा स्टार्टिंग का ट्रेड था इस पॉइंट पे, ठीक है, जो इस पॉइंट पे हमने सेलिंग करनी थी, अगर ये मिस नहीं होता तो हम ट्रेल करते करते ऑलमोस्ट इस पॉइंट तक तो बुक करते, but it's okay, leave it now. अभी मैं मिलता हूँ कल आपसे, और कल मैं जो ट्रेड करूँगा ऑफकोर्स वो भी मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगा। अभी देखो कंटिन्यूसली यूथ सेलिंग का प्रेशर आ रहा है, कंटिन्यूसली सेलिंग का सिनेरियो बना हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो okay, that's all for the today's video guys, thank you for watching, will meet you tomorrow.